Good morning dear students. We have initiated the topic Achievements of Iltutmish, under which we have covered his early difficulties. Now we shall continue with his achievements. Iltutmish की कौन-कौन सी महत्वपूर्ण उपलब्धियां थी, इसके विषय में आज हम विस्तृत से अध्ययन करेंगे। सबसे पहले suppression of hostile nobles. Aram Shah के पक्ष में जो महत्वपूर्ण कुतुबी और मुअज्जी सरदार थे, सामंत थे, कुतुबुद्दीन के समय में जिन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, इल्तुतमिश ने जड़ के युद्ध में उन्हें पराजित किया। पराजित करने के पश्चात दिल्ली, बदायूं, अवध और बनारस के जो क्षेत्र थे उनमें शांति स्थापित की। चूँकि यह कुतुबी और मौजी जो सरदार थे, सामंत थे, ये यदा कदा विद्रोह करते थे और इल्तुतमिश के लिए सरदर्द बन चुके थे, इसलिए इल्तुतमिश ने बड़ी सख्ती से उन्हें अपने नियंत्रण में करने का प्रयास किया और इसमें उसे सफलता भी प्राप्त हुई थी। नेक्स्ट है सप्रेशन ऑफ यल्दोज। ताजुद्दीन यल्दोज के विषय में हम पहले पढ़ते आ रहे हैं पिछले दो तीन लेक्चर से। जब पंद्रह सौ, सॉरी, बारह सौ पंद्रह ईस्वी में ख्वारिज्म शासक ने गजनी पर आक्रमण किया था तो ताजुद्दीन, ताजुद्दीन यल्दोज को गजनी छोड़ करके पंजाब में शरण लेनी पड़ी थी और इस उपयुक्त अवसर का लाभ उठा करके इल्तुतमिश ने उसके ऊपर आक्रमण कर दिया। आक्रमण करने के पश्चात उसे कैप्चर किया गया और बदायूं के जेल में भेज करके उसे मृत्यु के घाट उतार दिया। अर्थात ताजुद्दीन यल्दोज का जो चैप्टर है वो हमेशा के लिए इल्तुतमिश ने खत्म कर दिया। नेक्स्ट है एक्सपेडिशन अगेंस्ट नासिरुद्दीन कवाजा। नासिरुद्दीन कवाजा जो कि सिंध और मुल्तान का रूलर था, शासक था, उसने लाहौर पर आक्रमण करके भटिंडा है या कुराम है, सुरसती है, इन क्षेत्रों को भी विजित करने में सफलता प्राप्त की थी। बारह सौ सत्ताईस ईस्वी में इल्तुतमिश ने विशाल सेना सहित लाहौर पर आक्रमण कर दिया। जब लाहौर पर आक्रमण करने में जो है वो उसे सफलता प्राप्त हुई तो वहां से कवाचा भाग करके सिंध चला गया। बारह सौ सत्ताईस ईस्वी में उसने पुनः पंजाब पर आक्रमण किया, लेकिन उस समय भी इल्तुतमिश ने उसे पूरी तरह से पराजित किया और मोहम्मद जुनैदी को जो है वो लाहौर का नया सूबेदार नियुक्त किया और उसके अधीन जो सिंध और मुल्तान के क्षेत्र है वो सौंपे गए थे। नेक्स्ट है मुगल, मुगलों के आक्रमण से सुरक्षा।
चंगेज़ खान ने मध्य एशिया के कई राज्य को जीतते हुए जो ख्वारिज्म शासक था जलालुद्दीन मकबरनी, उसके ऊपर आक्रमण किया था और ख्वारिज्म शासक भारत में शरण लेने के लिए पंजाब के क्षेत्र में भटक रहा था। इल्तुतमिश ये अच्छी तरह से जानता था कि उसके द्वारा जो स्थापित राज्य हैं वो भी बहुत अर्ली स्टेज में हैं, वह मंगोलों के आक्रमण का सामना करने में सक्षम नहीं है, इसलिए उसने विनम्रता से ख्वारिज्म शासक की जो रिक्वेस्ट है उसको टर्न डाउन किया या उसकी रिक्वेस्ट को अस्वीकार कहा किया। उसने कहा कि भारत का जो जलवायु है वो अभी आपके अनुकूल नहीं है, इसलिए भारत आपको जो है वो आश्रय नहीं दे सकता है, शरण नहीं दे सकता है। इस ऐसा कहकर के उसने मंगलों के आक्रमण का जो भय है उसको सदा के लिए टाल दिया, क्योंकि अभी नवगठित जो राज्य हैं वो मंगलों का आक्रमण करने में सक्षम नहीं था। नेक्स्ट है expedition against Khilji chief of Bengal. Bengal में बख्तियारुद्दीन खिलजी के बाद जो अली मर्दान था उसने कुतुबुद्दीन ऐबक की अधीनता स्वीकार की थी, लेकिन अली मर्दान के पश्चात जो अगला बंगाल का शासक बना था हसामुद्दीन इवाज खिलजी, उसने स्वयं को स्वतंत्र घोषित कर दिया और गियासुद्दीन का टाइटल लेकर के स्वतंत्र शासक की तरह जो है वो व्यवहार करने लगा था। पहले 1225 ईस्वी में इल्तुतमिश ने आक्रमण किया, 1226 ईस्वी में पुनः जो है आक्रमण करने के लिए विशाल सेना वहां पर भेजी गई थी और बारह सौ उनतीस ईस्वी में वहां पर फिर जो है वो विद्रोह हुआ था। बाद में मलिक अलाउद्दीन जैनी को बंगाल का सूबेदार नियुक्त किया गया और बंगाल में शांति स्थापित की गई। यह इल्तुतमिश की एक महत्वपूर्ण सफलताओं में से एक माना जाता है, क्योंकि बंगाल बिहार में शांति स्थापित होने से दिल्ली और दिल्ली के आसपास के क्षेत्रों के विकास में या राज्य के विस्तार में जो है वो इल्तुतमिश ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का समय उसे प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट है राजपूत राज्यों के ऊपर आक्रमण। जो राजपूताना के राजपूत राज्य थे जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक के समय में स्वतंत्र थे और जिन पर कुतुबुद्दीन अपना नियंत्रण स्थापित नहीं कर पाया था, उन पर आक्रमण करने के लिए 1226 ईस्वी में इल्तुतमिश ने सबसे पहले रणथंभौर के जो शासक था वीर नारायण उसको पराजित किया। 1227 ईस्वी में परमार मंड मंदौर के जो शासक थे परमार, उनके ऊपर आक्रमण करके उन्हें अपने नियंत्रण में किया। बारह सौ अट्ठाईस उनतीस में जालोर पर विजय प्राप्त की और बदायूं है, अजमेर है, नागौर है। 1231 में ग्वालियर को विजित किया। 1233 में कालिंजर को विजित किया और बारह पैंतीस में मालवा पर आक्रमण करके उसे विजित करने में सफलता प्राप्त की थी। यह इल्तुतमिश की एक सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धियां मानी जाती हैं, क्योंकि इल्तुतमिश ने राजपुताना के क्षेत्र में जो राजपूतों के दिल्ली पर आक्रमण करने का भय था वो काफ़ी हद तक कम कर दिया था। यद्यपि अभी भी राजपूत समाप्त नहीं हुए थे और आप इतिहास में इस चीज़ को पढ़ चुके हैं कि जब मुगलों ने आक्रमण किए थे, जब बाबर ने आक्रमण किया था, तो उस समय भी राजपूतों के युद्धों का सामना उसे करना पड़ा था। लेकिन काफ़ी हद तक इल्तुतमिश राजपूताना के इन राज्य को अपने नियंत्रण में करने में सफलता प्राप्त हुई थी। नेक्स्ट है, जो बगदाद के खलीफा थे उससे आशीर्वाद प्राप्त करना या उससे स्वीकृति प्राप्त करना। बारह सौ उनतीस ईस्वी में इल्तुतमिश ने बगदाद के खलीफा से स्वीकृति पत्र प्राप्त करने में सफलता प्राप्त की थी। यह इसलिए महत्वपूर्ण था क्योंकि इल्तुतमिश को दासों का दास कहा जाता था और अभी तक भी उसे इस बात का मलाल था कि वो दासता से मुक्त नहीं हो पाया, यानी जो इस्लामिक रूल है वो उसके शासक शासन को वैध नहीं मानते थे। इसलिए उसने खलीफा से जो स्वीकृति प्राप्त पत्र प्राप्त किया और खलीफा ने अमीर उल मोमिन की उपाधि उसे प्रदान की, अर्थात उसे मुसलमानों का वैध जो है वो शासक माना, वैध नेतृत्वकर्ता माना और यह उसकी एक बहुत महत्वपूर्ण जो सफलता मानी जाती है। बाद में उसने खलीफा के नाम को सिक्कों पर भी अंकित करवाया था ताकि अपने शासन को वैधता प्रदान कर सके। नेक्स्ट है एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स, जो प्रशासनिक सुधार इल्तुतमिश ने किए थे। बारह सौ ग्यारह से लेकर के बारह सौ छत्तीस ईस्वी तक उसके शासनकाल के दौरान सबसे पहले उसने संपूर्ण जो साम्राज्य था वो इक्ता में विभक्त किया। इक्ता वाज ए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे जब एडमिनिस्ट्रेटिव व्यवस्था हम पढ़ेंगे, प्रशासनिक व्यवस्था। और हर एक इक्ता के अंदर जो है उसने इक्तादार अपॉइंट किया था ताकि प्रशासनिक दृष्टि से इक्ता को दुरुस्त किया जा सके, दक्ष किया जा सके। उसने जो तुर्क चहलगानी है वो प्रशासनिक कार्यदक्षता बढ़ाने के लिए प्रशासनिक सुधार की दृष्टि से उसको मजबूत किया ताकि जो राज्य स्थापित किया गया है उसको अपने नियंत्रण में किया जा सके। उसने काजियों की जो है नियुक्ति की और ताकि न्याय व्यवस्था को और दुरुस्त किया जा सके। उसने चांदी का टका और तांबे का जितल नामक सिक्के जो है वो जारी किए थे और उन सिक्कों के ऊपर सुल्तान का और खलीफा का नाम जो है वो अरेबिक भाषा में, अरबी भाषा में लिखाया था। उसने प्रसिद्ध इतिहासकार मिनास सिराज, जिसने कि तबकत नासिरी नामक पुस्तक लिखी, उसको पैट्रोनाइज किया, उसको संरक्षण प्रदान किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा जो कुतुब मीनार के निर्माण का कार्य शुरू किया गया था उसको पूरा करने में महत्वपूर्ण भूमिका इल्तुतमिश ने निभाई थी। अर्थात ये इल्तुतमिश की बहुत महत्वपूर्ण उपलब्धियों में से माना जाता है। अब हम क्विकली ये जानने का प्रयास करते हैं कि इल्तुतमिश को रियल फाउंडर क्यों कहा जाता है दिल्ली सल्तनत का भारत के अंदर। फाउंडर तो आपने पढ़ा है कि कुतुबुद्दीन ऐबक था, लेकिन वास्तविक जो संस्थापक हैं वो इल्तुतमिश क्यों माना जा सकता है। डॉक्टर एल श्रीवास्तव के शब्दों में अगर हम इसको एक्सप्लेन करें तो when Iltutmish became king the Sultanate of Delhi was almost non existence. अर्थात एल श्रीवास्तव ये मानते हैं कि जब दिल्ली सल्तनत में कुतुबुद्दीन ऐबक के पश्चात इल्तुतमिश शासक बना तो दिल्ली सल्तनत लगभग ना के बराबर थी, उसका कोई अस्तित्व नहीं था, अस्तित्वहीन थी। लेकिन इल्तुतमिश ने कुछ ऐसे कार्य किए थे जिसके कारण उसे वास्तविक संस्थापक कहना जो है उचित रहेगा। सबसे पहला है कि उसने सुल्तान की उपाधि धारण की थी। कुतुबुद्दीन ऐबक ने सिपह सालार की उपाधि से ही काम चलाया था, उसने सुल्तान की उपाधि ग्रहण नहीं की थी। उसने मोहम्मद गौरी के सेनापति के रूप में, प्रतिनिधि के रूप में ही कार्य किया था। लेकिन इल्तुतमिश ने सुल्तान की पदवी धारण करके वैधानिक रूप से इस्लाम राज्य की नींव यहाँ पर रखी थी। दूसरा है establishment of Delhi as the capital of his empire. उसने लाहौर के स्थान पर दिल्ली को, जो कि तत्कालीन भारत के केंद्र में स्थित थी, क्योंकि पंजाब अफगानिस्तान तक के क्षेत्र जो है भारत में सम्मिलित थे, इसलिए दिल्ली केंद्र में स्थित थी, उसने दिल्ली को राजधानी घोषित किया था लाहौर की अपेक्षा। इससे जहां एक और पूरब और पश्चिम में नियंत्रण स्थापित करने में सफलता प्राप्त हुई, वहीं दूसरी तरफ जो है वो दक्षिण भारत के अभियानों के लिए भी मार्ग प्रशस्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। नेक्स्ट है issued coin in his name. यह दिल्ली का पहला सुल्तान था जिसने कि अपने नाम के सिक्के जारी किए थे इल्तुतमिश ने। उसने चांदी का टक्का और सिल्वर कॉइन जो है था और तांबे का जो चीतल है उसे जारी किया था अपने नाम पर, साथ में सुल्तान का नाम भी अरबी भाषा में उसमें खुदवाया था। लेकिन इससे पहले कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने नाम के सिक्के जारी नहीं किए थे। नेक्स्ट है खलीफा से स्वीकृति पत्र प्राप्त करना। बारह सौ उनतीस ईस्वी में इल्तुतमिश ने, जो बगदाद का खलीफा था, जो कि इस्लामिक जो धर्म है उसका सर्वोच्च नेता माना जाता था, उससे स्वीकृति पत्र प्राप्त करके अपने शासन को वैधता प्रदान की थी, इसलिए भी उसके वास, उसे वास्तविक संस्थापक माना जाता है। नेक्स्ट है establishment of law and order.
Iltutmish ने काफ़ी हद तक भारत में कानून व्यवस्था और कानून का जो शासन है उसे स्थापित करने में सफलता प्राप्त की थी। उसने राजपुताना के क्षेत्र में, बंगाल बिहार के क्षेत्र में और जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में, लाहौर के क्षेत्र में, बठिंडा के क्षेत्र में और ताजुद्दीन यल्दोज़ की समाप्ति, इसके साथ नासिरुद्दीन कवाचा की समाप्ति, कुतुबी और मौजी सरदारों की समाप्ति करके लॉ एंड ऑर्डर को दुरुस्त किया था, शांति स्थापित करने में सफलता प्राप्त की थी। उसने साम्राज्य को इक्ता में विभक्त किया, प्रशासनिक इकाई में विभक्त किया, इसलिए भी उसे वास्तविक संस्थापक माना जाता है। अंततः हम ये कह सकते हैं कि Iltutmish द्वारा जो कुतुबुद्दीन ऐबक का कार्य है उसे पूरा किया। कुतुबुद्दीन ऐबक ने इतिहास में मुस्लिम राज्य की नींव भारत में रखी थी, लेकिन उसे वास्तविक रूप से सुदृढ़ और मजबूत करने की जो सफलता है वो Iltutmish को ही प्राप्त हुई, इसलिए उसे वास्तविक संस्थापक कहना जो है वो उचित रहेगा। जो असाइनमेंट्स हैं आपके लिए, इसमें असाइनमेंट्स मैंने आपको दी है, क्यों Iltutmish को जो है वो दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक क्यों माना जाता है, यह आपने लगभग 500 शब्दों में लिखना है। यह आपके लिए असाइनमेंट्स हैं। So have a good time, have a good day, thank you very much.